हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Takla Teacher के एक और क्लास पे, जहां पे आज हम सीखेंगे Percentage के ऊपर और एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। दोस्तों चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमेशा मैं कहता हूँ ना कि जब भी हम कोई क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जब भी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, तो हमें जो, जो क्वेश्चन है उसे बहुत ही अच्छी तरह समझना चाहिए, क्योंकि हम अगर प्रॉब्लम को सही तरीक़ा से समझ नहीं पाए तो हम आंसर भी सही तरीक़े से कर नहीं पाएंगे। इसलिए क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से समझना बहुत ही ज़रूरी है, तभी हम उसकी सोल्यूशन बहुत ही जल्दी और एकदम करेक्ट कर पाएंगे। ओके, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन कुछ इस तरह है कि a certain company has 80 employees who are managers. कोई भी एक कंपनी जिसमें 80 मैनेजर्स है, मतलब टोटल एम्प्लॉइज 80 नहीं है, बहुत ज़्यादा है, उससे ज़्यादा है, लेकिन जितने भी एम्प्लॉइज है उनमें से 80 लोग मैनेजर्स के तौर पे नियुक्त किया गया है। Next, in this company managers constitute 40% of the total employee. Oh okay, how many people are employed in the company. तो अभी ये जो 80 मैनेजर्स है वो 80 मैनेजर्स एक्चुअली सारे जो जितने भी लोग इसमें एम्प्लॉयड है उनकी 40% ही 80 है, मतलब 40% लोग ही मैनेजर है और ये 40% of total employees 80। So how many people are employed in the company. So total कितने लोग हैं जिनकी, तो क्वेश्चन ये है कि टोटल कितने लोग काम करते हैं इस कंपनी के, जितने लोगों की 40% का वैल्यू है 80 जो मैनेजर्स है। ओके, चलिए सोल्यूशन। तो ये रहा सोल्यूशन। हम पकड़ लेते हैं कि इस कंपनी में कितने लोग हैं, total X, X number of employees are there. ठीक है, तो हम लिख लेते हैं let comma total number of employees be X. Okay, मतलब हम ले, ले लिया कि टोटल नंबर ऑफ एक्स, तो एक्स की 40% होगा 80, राइट? क्योंकि क्या क्वेश्चन ने बोला है कि इसकी 40% की वैल्यू जो होता है 80 वो मैनेजर्स है, राइट? तो देयरफॉर क्या हो जाएगा, 40% of X is equal to 80, ठीक है ना। 40% ऑफ एक्स मतलब एक्स बोले तो टोटल एम्प्लॉय हमने पक, उसको एज्यूम कर लिया, तो उसकी वैल्यू है 80। 80 are the engineers, are sorry managers.
implies क्या हो जाएगा, ये 40% है ना, ये 40% क्या हो जाएगा, 40 ऊपर चला जाएगा, परसेंट का 100 आ जाता है नीचे, ऑफ हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन x, तो x is equal to 80 implies क्या हो जाएगा अभी ये x is equal to क्या हो जाएगा, फिर इनकी तो इनकी काट हो जाएगा, तो x का क्या हो जाएगा 80 हो जाएगा, 80 डिवाइडेड बाय, यहाँ पे x के साथ इनकी मल्टीप्लिकेशन है तो जबकि वो इक्वल साइन के ऑपोजिट में जाएगा तो ये जो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा डिवीजन, ठीक है, यहाँ पे था मल्टीप्लिकेशन, यहाँ पे हो गया डिवीजन, ठीक है, और ये हो गया four by ten, done, implies x is equal to यहाँ पे 80, ये इन डिवीजन को क्या कर सकते हैं हम, मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो पलट जाएगा, 10 चला जाएगा ऊपर, 4 आ जाएगा नीचे, राइट। तो इस 4 से हम इस 80 को डिवाइड करेंगे तो कितना हो गया 20, सो 20 into ten is equal to twenty ten is two hundred, so 200 numbers of engineers. तो आंसर क्या आ गया, एक्स का वैल्यू हो गया 200। सो एक्स हमने क्या लिया था, X, X is the total number of employees. हमें चाहिए था भी तो ये ना, how many people are employed in the company, total हमें कितना लोग काम करते थे, तो हमने ले लिया था टोटल नंबर ऑफ काम करने वाले लोग थे एक्स, और एक्स का वैल्यू आ गया 200। Therefore how many people are employed in the company, total numbers of people, P E O, P L, people employed, employed in the company is equal to 200 people, people. तो दोस्तों ये रहा आंसर, डन। तो समझ में आया दोस्तों? तो इस जो प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन हमने किए, इनमें से कुछ ऐसा था जो आपको समझ में नहीं आया? अगर समझ में नहीं आया तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कीजिए और बोलिए, तो फिर मैं आपको फिर से कुछ इसी तरह का सेम टाइप का, सिमिलर टाइप का, थोड़ा सा इधर उधर का क्वेश्चन फिर से आपको सॉल्व करके दूंगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट और एक प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन पे। तो तब तक के लिए please please take very good care of yourself. Bye.